Namaskar Doston, चांद के बाद अब सूरज की बारी है। अब भारत सूरज पर भी पहुंचने वाला है। जिस सूरज की आग से पूरी दुनिया डरती है, उस सूरज पर अब भारत का कब्जा होने वाला है। सूर्य के अंगारों में जलते रहस्य अब भारत खोज निकालेगा। जैसे चांद के लिए हमारे वैज्ञानिकों ने चंद्रयान भेजा है, वैसे ही सूरज के लिए Aditya L1 भेजा जाएगा। ISro इसे सूर्य की स्टडी के लिए अंतरिक्ष में भेजेगा। इसे दो हफ्ते पहले आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित ISro के अंतरिक्ष केंद्र पर रखा गया था। अब 2 सितंबर को यहां से इसे लॉन्च किया जाएगा। इसके बारे में खुद ISro ने ट्वीट करके बताया है, जिसमें लॉन्चिंग के साथ-साथ मिशन की पूरी डिटेल्स दी गई हैं। ये भी बताया गया है कि कैसे आदित्य धरती की ऑर्बिट के बाहर निकलेगा और फिर कैसे 150 किलोमीटर दूर सूरज के करीब पहुंचेगा। Aditya L1 सूर्य के अध्ययन के लिए पहली इंडियन space-based observatory है दोस्तों। इसका काम सूरज पर 24 घंटे नजर रखना होगा। धरती और सूरज के सिस्टम के बीच में 5 Lagrangian पॉइंट्स हैं। ये वो पॉइंट्स होते हैं जहां सूर्य और पृथ्वी के बीच ग्रेविटी के साथ अट्रैक्शन और रिपल्शन पैदा होता है। आदित्य को यहीं पर पहुंचाया जाएगा। L1 तक पहुंचने में उसे करीब 4 महीने लगेंगे। दोस्तों, इसके बारे में खुद ISro ने ट्वीट करके बताया है। Suryaan Lagrangian point 1 के चारों ओर एक halo orbit में तैनात होगा। L1 पॉइंट की धरती से दूरी करीब 1.5 मिलियन किलोमीटर है, जबकि सूर्य की पृथ्वी से दूरी करीब 150 किलोमीटर होगी। L1 पॉइंट इसलिए चुना गया है दोस्तों क्योंकि यहां से सूर्य पर सातों दिन चौबीसों घंटे नजर रखी जा सकती है, ग्रहण के दौरान भी। दोस्तों, ये अंतरिक्ष यान 7 पेरोल्ड लेकर जाएगा। ये पेरोल्ड फोटोस्फीयर यानी कि प्रकाश खंड, क्रोमोस्फेयर यानी कि सूर्य की दिखाई देने वाली सतह से ठीक ऊपर वाली सतह, और सूर्य की सबसे बाहरी परत यानी कि कोरोना का जायजा लेने वाला है। सूर्य में होने वाली विस्फोटक प्रक्रिया पृथ्वी के नजदीकी स्पेस एरिया में दिक्कत कर सकती हैं। बहुत से उपग्रहों को नुकसान भी हो सकता है। ऐसी परिस्थितियों में पता लगाया जाएगा कि कैसे हम इन सभी चीज़ों को बचा सकते हैं और पहले से ही इसको लेकर कदम उठा सकते हैं। तमाम स्पेस मिशन को चलाने के लिए स्पेस के मौसम को समझना भी बहुत ज़रूरी होता है। इस मिशन से स्पेस के मौसम को भी समझने में मदद मिलने वाली है। इससे सोलर विंड्स की भी स्टडी की जाएगी दोस्तों। तो अगर ये मिशन सफल हो जाता है दोस्तों, तो ये हमारे वैज्ञानिकों के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी साबित हो सकती है। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।